ਬਿੱਲੋ ਬੱਗੇ ਬਿੱਲਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰੇਂਗੀ, ਬੱਗੇ ਬੱਗੇ ਬਿੱਲਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰੇਂਗੀ, ਬਿੱਲੋ ਬੱਗੇ ਬਿੱਲਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰੇਂਗੀ, ਨੀ ਮੇਰਾ ਮਾਰਦਾ ਈ ਉਬਾਲੇ ਖੂਨ ਅੰਗ ਅੰਗ ਤੂੰ। ਹੋ ਕਾਲੇ ਜਿਹੇ ਲਿਬਾਸ ਦੀ ਸ਼ੌਕੀਨਣ ਕੁੜੀ, ਦੂਰ ਦੂਰ ਜਾਵੇ ਮੇਰੇ ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਤੋਂ। ਕਾਲੇ ਜਿਹੇ ਲਿਬਾਸ ਦੀ ਸ਼ੌਕੀਨਣ ਕੁੜੀ, ਦੂਰ ਦੂਰ ਜਾਵੇ ਮੇਰੇ ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਤੋਂ। ਕਾਲਾ ਸੂਟ ਪਾਵੇਂ ਜਦੋਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਕਹਿਰ ਲੱਗੇ ਜ਼ਹਿਰ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਚੜਾਏਂਗੀ। ਚੱਕਦੀਆਂ ਅੱਖ ਫਿਰ ਤੱਕਦੀਆਂ ਲੱਗਦਾ ਏ ਹੱਸ ਕੇ ਹੀ ਜਾਨ ਲੈ ਜਾਏਂਗੀ।
लड़कियों के दिल आपने तोड़े या लड़कियों ने आपके तोड़े?
नहीं, मुंह तोड़े हैं वैसे। मैं कहता पैसे दो ना दो, हीरो का रोल दे दो फिर मैं करूँगा, वरना नहीं। सर पचहत्तर फीसद यही समझते हैं कि काले ना काले रंग को ना लाइक नहीं करते। के लिए काका जी के लिए ये है कि वो मुझे बुलाएं तो मेरे लिए गर्व की बात है, कि बहुत ही फ़ख्र वाली बात है कि मैं उनके लायक शायद बन जाऊँ। तो एक बार उन्होंने मेरी वीडियो लगाई थी तो मतलब मुझे इतनी खुशी हुई थी कि मैं सोच हाँ, इंस्टाग्राम आईडी पे मेरी वीडियो उन्होंने लगाई थी।
लगाई थी उन्होंने वीडियो?
अ, बहुत ही अच्छा महसूस हुआ। काले रंग के जो लड़के हैं या लड़कियां हैं उनको ये इस चीज़ पे ना थोड़ा गरू-, गरूर होता है कि यार हमें भी सपोर्ट किया गया ना। दो छक्के लगा दिए ना, तो कहते मैच वो विन कर गए हम लोग, तो उनको कहते हैं मेरी, मेरी टीम वाले कहते क्रिस गिल है। तो
URDU5 की मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा ताकि आने वाली मज़ीद वीडियो आप तक पहुंच सके। शुक्रिया।
अस्सलाम वालेकुम, URDU5 के साथ मैं हूँ शगुफ्ता सलीम। आज मैं आपको मिलवाने लगी हूँ काका। ये नहीं कि काका समझ रहे कि वो छोटा सा काका का, ऐसा काका नहीं है मिला रही, जो आपका फेवरेट काका है, इंडियन काका, जिसके गाने आप लोग बड़े शौक से सुनते हैं। सिर्फ आप ही नहीं सुनते, सारे बच्चे भी इसके गाने बड़े शौक से सुनते हैं। तो अभी हम इनसे जो है गाना भी सुनेंगे ये, और ये काका कब से बने हैं, काका शुरू से काका था, ये अभी काका हुआ है, तो इनसे पूछते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप?
वालेकुम सलाम, शुक्र है अल्लाह का पाक, आप सुनाएं, आप ठीक हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा ये बताएं, आप काका कब से बने हैं?
मुझे हाँ, वो शुरू से ही माँ बाप के, जब मैंने काका का सॉन्ग सुना फिर काका बन गया।
माँ बाप के तो काका ही थे आप। अभी भी काका हैं या नहीं? काके के सॉन्ग से काका बने हैं। काके के कौन से सॉन्ग सुनते थे आप?
अ, शुरू में जब ये उनका सॉन्ग आया था ਬਿੱਲੋ ਬੱਗੇ ਬਿੱਲਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰੇਂਗੀ, दो हज़ार बीस में मेरे ख्याल से ये रिलीज़ हुआ था, तो तब से मैं समझ लो।
तो आपने समझा भी कि है ये क्या गाना क्या है, बग्गो भी, बग्गे भी ले, इसका कुछ मतलब कोई समझ आया था ये क्या है?
वो कह रहा है कि ਬਿੱਲੇ ਬੱਗੇ ਬਿੱਲਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰੇਂਗੀ, मतलब वाइट ਬਿੱਲਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰੇਂਗੀ, मतलब वाइट ਬਿੱਲੇ या लड़के समझ लो, जो भी आप लगा लो उसका, ਬਈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰੇਂਗੇ।
अच्छा,
ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਲੇ ਸੂਟ ਦਾ ਸ਼ੌਂਕ ਹੈਗਾ, ਪਰ ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਲਾਇਕ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਗੇ।
हाँ,
ਇਸ ਬਾਰੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਥੋੜ੍ਹਾ
अच्छा, फिर आपने, आपको खुशी हुई इस चीज़ को सुन के, इस चीज़ को मतलब कुछ ऐसा?
हाँ खुशी तो होती है, मतलब जब, अ, इस चीज़ को ना मतलब लाइक नहीं करते लोग ज़्यादातर ना, सत्तर फीसद पचहत्तर फीसद यही समझते हैं कि काले ना काले रंग को ना लाइक नहीं करते। हाँ कपड़े वगैरह बहुत शौक से पहनते।
नहीं, आपने पहले ज़माने में गाने नहीं सुने, काला शाह काला आता ना?
मेरा काला है दिलदार।
ਗੋਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦਫਾ ਕਰੋ है।
है ना ये पर ऐसे ही था।
हाँ वो तो है उनका,
वो मतलब वो पुराने लोग थे जिनको काले पसंद थे।
लेकिन अचानक से जब उन्होंने ये गाना गाना लॉन्च किया ना, बिल्लो बग्गे बिल्ले, हाँ तो फिर ये इससे थोड़ा सा ना बहुत ही अच्छा महसूस हुआ।
काके ने।
काले रंग के जो लड़के हैं या लड़कियां हैं उनको ये इस चीज़ पे ना थोड़ा गरूर होता है कि यार हमें भी सपोर्ट किया गया।
तो सिंगिंग का शौक शुरू से था या गाना सुन के आपको शौक हुआ?
बचपन में मुझे शौक़ था, मतलब सुनता था, मैं गाता भी था।
अच्छा।
तब मैं इंडियन गाने जो उर्दू गाने ना वो ज़्यादातर गाता गुता था। तो उसके बाद मैं स्पोर्ट स्पोर्ट्स में आ गया, मार्शल आर्ट करता था, कराटे।
अच्छा। अच्छा, जब स्पोर्ट में थे मुझे लगा कि आप स्पोर्ट में भी थे, तो स्पोर्ट में भी एक कोई जो क्रिकेटर उसके साथ आप मिलते जुलते लगते हैं कोई?
शायद हो सकता है, लेकिन मुझे नहीं लगता। लेकिन काफ़ी लोग इस तरह मतलब बिहेव करते हैं, बुला लेते हैं किसी न किसी नाम से।
हम्म।
तो अक्सर पिछले दिनों ना हम लोग खेल रहे थे उधर क्रिकेट ना, तो वो लड़के ना मुझे खिला नहीं रहे थे, कहते शायद इसको खेलना आता है कि नहीं आता।
हाँ।
लेकिन ये है कि मैं ना, चलो उन्होंने ना बैटिंग एंड पे मुझे दे दी, आते साथ मैंने ना दो छक्के लगा दिए ना, तो कहते मैच वो विन कर गए हम लोग।
अच्छा।
तो उनको कहते हैं मेरी मेरी टीम वाले कहते क्रिस गिल है, तो आप लोगों ने देखा होगा,
मैंने इसीलिए
कहते एक यहाँ फेंका दूसरा आगे चला गया, अगर तीसरी बॉल कराओगे ये ये मिलनी नहीं है आप लोगों को।
अच्छा।
तो ऐसा मतलब कहते हैं लोग। मतलब जब
आपकी आवाज़ कैसी है सिंगिंग में? आप आज ज़रा आप हमें भी गा के सुनाएं ज़रा।
मुझे आवाज़ अपनी तो इतनी अच्छी नहीं लगती, लेकिन फिर भी
चले हम लोगों से पूछेंगे ना आपकी आवाज़ कैसी है, लेकिन आप तो गा के सुनाएं।
ਬਿੱਲੋ ਬੱਗੇ ਬਿੱਲਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰੇਂਗੀ, ਬੱਗੇ ਬੱਗੇ ਬਿੱਲਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰੇਂਗੀ, ਬਿੱਲੋ ਬੱਗੇ ਬਿੱਲਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰੇਂਗੀ, ਨੀ ਮੇਰਾ ਮਾਰਦਾ ਈ ਉਬਾਲੇ ਖੂਨ ਅੰਗ ਅੰਗ ਤੂੰ। ਓ ਕਾਲੇ ਜਿਹੇ ਲਿਬਾਸ ਦੀ ਸ਼ੌਕੀਨਣ ਕੁੜੀ, ਦੂਰ ਦੂਰ ਜਾਵੇ ਮੇਰੇ ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਤੋਂ। ਕਾਲੇ ਜਿਹੇ ਲਿਬਾਸ ਦੀ ਸ਼ੌਕੀਨਣ ਕੁੜੀ, ਦੂਰ ਦੂਰ ਜਾਵੇ ਮੇਰੇ ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਤੋਂ। ਕਾਲਾ ਸੂਟ ਪਾਵੇਂ ਜਦੋਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਕਹਿਰ ਲੱਗੇ ਜ਼ਹਿਰ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਚੜਾਏਂਗੀ, ਚੱਕਦੀਆਂ ਅੱਖ ਫਿਰ ਤੱਕਦੀਆਂ ਲੱਗਦਾ ਏ ਹੱਸ ਕੇ ਹੀ ਜਾਨ ਲੈ ਜਾਏਂਗੀ। ਬਹੁਤਿਆਂ ਪੜਾਕੂਆਂ ਦੇ ਹੋ ਗਏ ਧਿਆਨ ਵੰਗ ਪਾਈ ਛਣਕਾਰੇ ਵੀ ਨੀ ਪਾਈ ਵੰਗ ਤੂੰ। ਹੋ ਕਾਲੇ ਜਿਹੇ ਲਿਬਾਸ ਦੀ ਸ਼ੌਕੀਨਣ ਕੁੜੀ, ਦੂਰ ਦੂਰ ਜਾਵੇ ਮੇਰੇ ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਤੋਂ। ਕਾਲੇ ਜਿਹੇ ਲਿਬਾਸ ਦੀ ਸ਼ੌਕੀਨਣ ਕੁੜੀ, ਦੂਰ ਦੂਰ ਜਾਵੇ ਮੇਰੇ ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਤੋਂ।
कितनी प्रैक्टिस की है इस गाने पे आपने?
ये शुरू में जब मैंने सुना था ना, तो ये था कि मेरे साथ मुझे नहीं इतना आता था, मतलब ये है कि ऐसा ऐसा आ रहा था, साथ साथ मुझे ना गाइड करने वाले वो छोटा भाई, छोटी सिस्टर, हाँ वो उन्होंने हाँ उल्ट पुलट वो मुझे ना साथ साथ बताते थे, ऐसे नहीं ऐसे, ऐसे नहीं ऐसे, ऐसे दबका दबका के मुझे कहते थे कि ऐसे।
कुछ पहले लफ्ज़ कुछ और गा रहे होंगे, कोई ना कोई ऐसे उल्ट पुल्ट। हाँ। शुक्र है मैंने देखा आप हंस भी रहे हैं, वरना मैंने काफ़ी जगहों पे देखा आपकी स्माइल स्माइल नहीं होती।
स्मेल सर्दी है ना वो ज़्यादा।
सर्दी से बंद हुई हुई है।
सर्दी की वजह से मतलब वो छुप जाती है, बल्कि सर्दी की वजह से करके तो बस ज़्यादा निकलती है।
हाँ ऐसा ही हुआ हुआ है। अभी कट्टा हुआ पड़ा ना बंदा, जैकेट वगैरह पहनी हुई सारा कुछ।
इकट्ठे हुए हैं तो खुल जाए ना, लाहौर आए हैं फिर भी नहीं खुले,
हाँ खुल गया तो फिर वैसे ही ख़त्म हो जाएंगे जितनी सर्दी पड़ रही।
खुल गया तो खिलाड़ ज़्यादा पड़ जाएगा।
हाँ सर्दी बहुत ज़्यादा पड़ रही है इधर लाहौर में।
अच्छा, कितनी लड़कियों के आपने दिल तोड़े या कितनी लड़कियों ने आपके दिल तोड़े, और जब से आप काका बने हैं तब से कितनी ऑफर्स आई हैं?
ऑफर्स तो नहीं ले, ये है कि मैसेजेस वगैरह आते रहते हैं इंस्टाग्राम पे।
मैसेजेस आते हैं,
हाँ लेकिन रिप्लाई बहुत कम करता हूँ मैं इंस्टाग्राम।
वो आप, वो आप सोच रहे होंगे लड़की नहीं होगी लड़का होगा।
हाँ ऐसा ही होता है। एक पिछले दिनों ना आ, आ, आया था मुझे मैसेज आते रहे, वो थी कीनिया से लड़की थी, लेकिन कराची से बिलोंग करती, वो रह उधर रही थी कीनिया।
अच्छा।
तो वो मुझे ना काफ़ी देर से टिकटॉक से मतलब मैसेज वगैरह कर रही थी, लेकिन मैं नहीं रिप्लाई कर रहा था। फिर उन्होंने मेरा फेसबुक पेज ढूंढा, उधर से फिर मैसेज करने शुरू किए। कम से कम पंद्रह बीस दिन मुझे मैसेज करती रहे, रेगुलर मैसेज मैसेज में। फिर मैंने उन्हें जवाब दिया कि मैंने कहा आप कौन है, मतलब करते कराते ना उन्होंने फिर बाकायदा वीडियो कॉल की, कहती कि आपको यकीन नहीं आ रहा मैं लड़की हूँ, ऐसे ऐसे मतलब ना मैं आपकी फ़ैन हूँ, मतलब मैंने आपसे बात करनी थी बस।
अच्छा,
तो पाकिस्तान कहती हाँ, वो कहती कि मैंने पाकिस्तान, हाँ, नहीं ये नहीं था कि बात शुरू हो गई थी, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तान आई हुई थी तो मैं आपसे मिलना चाहती थी, मतलब वीडियो बनाना चाहती थी आपके साथ, लेकिन नहीं हो सका।
फिर शुरू हो गई बातचीत करना, आपको यकीन हो गया ना लड़की है।
तो अभी मैं कहती कीनिया वापस चली गई हूँ, तो इस वजह से।
ये तो अभी का है ना, इससे पहले आपकी कितनी यानी कि फ्रेंड्स थी लड़कियां, कितनी लड़कियों के दिल आपने तोड़े या लड़कियों ने आपके तोड़े?
नहीं मुंह तोड़े हैं वैसे <laughs> क्योंकि मैं स्पोर्ट्स में था ना, तो किक बॉक्सिंग मार्शल आर्ट करता था, एमएमए।
अच्छा, मुंह तोड़े हैं तो कहीं दांत शांत तो नहीं टूटे कभी, नाक शाक पे या कुछ सुनने कहाँ कहाँ?
काफ़ी टूटे मेरे तो खुद के दोनों घुटने टूटे हुए हैं, बाजू टूटे हुए हैं, और यहाँ से जबड़ा भी टूटा हुआ है,
दिल भी टूटा है, गुर्दे भी टूटे, जबड़े भी टूटे, सब कुछ टूटा हुआ है।
सब कुछ टूटा टूटा फूटा है। अब तो बस जुड़ा हुआ कुछ भी नहीं है अभी।
जुड़ा हुआ क्या है? काका।
काके के साथ अटैच हैं, वो जुड़ गए हैं उनके साथ।
इंडियन काके के साथ जब आपको मैच किया जाता है, क्योंकि वो तो बहुत लोगों का फेवरेट बन गया, बच्चे बच्चे का फेवरेट है, तो आपको कैसा लगता है जब आपको भी कहा जाता है कि आप उनके साथ मुशाबत रखती हैं?
मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है क्योंकि अब मैंने फेस लुक सारा कुछ वैसा ही बनाया है, अपने आप कटिंग भी ऐसी करवाई है, सारा कुछ वैसा ही है। मुझे तो इस चीज़ पे गर्व होता है कि यार मैं भी अब स्टार हूँ, मतलब मुझे लोग जानते हैं। पहले भी अल्हम्दुलिल्लाह स्टार था।
मतलब हम लोग भी कह सकते हैं कि हमारे पास जो है ना पाकिस्तानी काका है, जिसको बहुत शौक होता है कि मैं काके की वीडियो में जो है काम करूं, तो हमारे पास जो है कॉपी काका आ गया हुआ है, तो आप इस काम भी कर सकते हैं।
जैसे अभी आप लोग मतलब इंटरव्यू कर रहे हैं, तो पहले मेरा ये ख्वाहिश होती थी कि मेरे यार इंटरव्यू हो, मेरा टिकटॉक पे मेरे साथ वीडियो लोग बनाएं, होता था। तो अचानक से
आपके साथ क्यों बनाए वैसे, आपका क्यों शौक था कि आपके साथ बनाए?
मैं फेमस होना चाहता था, स्टार बनना मेरा शुरू से ही शौक था कि मैं पक्स-, दुनिया में आया हूँ तो कुछ बन के जाऊँ, ऐसे नहीं जाऊँ खाली हाथ।
जी। अच्छा, तो वो शौक आपका काके ने पूरा कर दिया है।
हाँ हाँ, काके ने आके पूरा कर दिया मेरा। <laughs> ये अल्लाह की तरफ से होता है।
अच्छा, अगर आपको इंडियन काका जो है आपको बुलाए या पाकिस्तान से कहीं ऐसी ऑफर आए तो आप क्या करेंगे? या कोई आपका सोचा हुआ है कि आप?
हाँ, स्टूडियो वगैरह से मुझे तीन चार स्टूडियो से वैसे ऑफ़र आई हुई है। और दूसरा मैं काका के लिए, काका जी के लिए ये है कि वो मुझे बुलाएं तो मेरे लिए गर्व की बात है कि बहुत ही फ़ख्र वाली बात है कि मैं उनके लायक शायद बन जाऊं। तो एक बार उन्होंने मेरी वीडियो लगाई थी तो मतलब मुझे इतनी खुशी हुई थी कि मैं सोच नहीं।
लगाई थी उन्होंने वीडियो,
हाँ, इंस्टाग्राम आईडी पे मेरी वीडियो उन्होंने लगाई थी, स्टेटस लगाया था बाकायदा। फिर उन्होंने कहा भी था कि KAKA In Pakistan, और उन्होंने फिर मुझे अप्रिशिएट भी किया था कि मैं हर जगह पे हूँ, मतलब उन्होंने कहा।
तो आपको उस वक्त कैसा लगा?
मुझे तो बहुत अच्छा लगा। मैंने नींद मैं अचानक ही मैंने देखा तो बहुत ही अच्छा लगा मुझे।
नींदें उड़ गई?
मेरे घर वाले कहते हैं आप हर किसी को बताई जा रहे हो ऐसे ऐसे। मैंने कहा मुझे खुशी हुई है कि मैं अब अपनी खुशी इजहार कर रहा हूँ हर किसी के साथ।
तो नेक्स्ट आपका क्या प्लान है, क्या करना चाहते हैं आगे?
आगे प्लान तो यही है कि मैं सिंगिंग में आगे निकल जाऊँ। अगर कोई मुझे सपोर्ट करता है तो इंशाल्लाह ज़रूर कुछ करना चाहता हूँ पाकिस्तान के लिए कि आगे निकलूँ।
अ, वैसे आपका नाम क्या है, करते क्या हैं?
मेरा नाम राशिद अली है। अभी तो फ़िलहाल मैं कुछ नहीं कर रहा, पहले कर रहा था, सपोर्ट कर रहा था, कम से कम प्रोफेशनल फाइटर था मैं अल्हम्दुलिल्लाह, नेशनल लेवल का। फिर मेरा उसमें कुछ बना नहीं, इस वजह से मैंने वो छोड़ दी गेम, तो इस वजह से फिर मैं इधर आ गया।
एक्टिंग का भी शौक है?
एक्टिंग का नहीं, इतना नहीं शौक।
इतना शौक नहीं है, सिंगिंग का शौक है।
हाँ, मिल जाए तो फिर कर लेंगे, ये नहीं है।
किस टाइप की एक्टिंग करना चाहेंगे?
हीरो वाली बस।
<laughs>
हमें, हमें ये होता है कि हमें ना, जब हम मैं ट्रेनिंग कर रहा था, कराटे वगैरह मार्शल आर्ट कर रहा था, तो हमें अ, बुलाया जाता था कि आप लोगों ने पीछे जैसे गुंडे वगैरह होते हैं, हाँ वैसे बुलाते थे हम लोग, लेकिन मैं नहीं गया आज तक भी।
हाँ, फाइट वगैरह की वजह से
मैं कहता था नहीं, हीरो का रोल दोगे तो आ जाऊंगा।
हीरो का रोल करेंगे तो भाई अब तो काके साहब को मिल सकते।
हाँ, फिर आ जाओ, पैसे दो, मैं कहता पैसे दो ना दो, हीरो का रोल दे दो फिर मैं करूँगा, वरना नहीं।
कोई गाना और भी हमें काके का कोई सुनाना चाहें तो
चलो सुना देता हूँ।
एक्टिंग के साथ, ये बिल्कुल सीरियस होके नहीं गाना आपने।
ਰੋਇਆ ਕਰੇਂਗੀ ਤੂੰ ਫਿਰ ਆਟਾ ਗੁੰਨਦੀ, ਖੋਲੇਂਗੀ ਕਿਤਾਬ ਨਾਲੇ ਪਾਪ ਪੁੰਨ ਦੀ, ਸੋਚੇਂਗੀ ਜੇ ਹੁਸਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਂਭ ਰੱਖਦੀ, ਕਾਹਨੂੰ ਕਾਕੇ ਵਾਸਤੇ ਤੂੰ ਤਾਣੇ ਪੁੰਨਦੀ, ਥੱਕੀ ਹਾਰੀ ਫੇਰ ਜਦੋਂ ਸੌਣ ਲੱਗੇਂਗੀ, ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਨਚਾਉਣਗੀਆਂ ਉਂਗਲਾਂ, ਰੋਏਂਗੀ ਕਿ ਦੱਸ ਖੁਸ਼ ਹੋਏਂਗੀ, ਜਦੋਂ ਕਰੂਗਾ ਕੋਈ ਤੰਗ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ, ਧੁੱਪਾਂ ਵਿੱਚ ਖੜਿਆ ਨਾ ਕਰਨੀ, ਹੋ ਜੋ ਕਾਲਾ ਰੰਗ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ, ਮੇਰੀ ਲੋਟਰੀ ਆ ਤੈਨੂੰ ਪੰਗਾ ਪੈ ਜਾਣਾ, ਪੱਲੇ ਪੈ ਜੋ ਕੋਈ ਮਲੰਗ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ, ਧੁੱਪਾਂ ਵਿੱਚ ਖੜਿਆ ਨਾ ਕਰਨੀ, ਹੋ ਜੋ ਕਾਲਾ ਰੰਗ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ।
ये तो आपके दिल को भी लगा होगा गाना। <laughs> अच्छा लगता है।
हाँ ऐसा ही है, अच्छा लगता है मुझे, ये फेवरेट है।
बहुत शुक्रिया आपका। आ, जी नाज़रीन, आपको पाकिस्तानी काका जो है वो कैसा लगा है, और जिनकी ख्वाहिश थी कि काके से मिलने की, काके के सॉन्ग सुनने की, तो वो हमारे साथ राब्ता ज़रूर करें क्योंकि हमारे पास डुप्लीकेट काका मौजूद है। तो अपने कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा हमारी वीडियो आपको कैसी लगी, काका के सॉन्ग कैसे लगे, काका कैसा लगा है। छोटा काका समझ के नहीं, इंडियन काका वाली बात कर रही हूँ। तो इसी के साथ अपनी होस्ट शगुफ्ता को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।